Next question, uh, question says monochromatic radiation emitted when electron on hydrogen atom jumps from first excited state to ground state, uh, uh, irradiates, uh, photosensitive material. ठीक है, uh, stopping potential is measured to be 3.57 volt. सवाल है threshold, uh, frequency of the material क्या होएगा, और चार ऑप्शन अपने को दे रखे ना हो। इस केस में, इस सवाल में आपसे atomic structure plus photo electric effect दोनों को मिला के बहुत बढ़िया सवाल पूछा है, मुश्किल नहीं है पर बढ़िया सवाल है। थोड़े से यहाँ पे दोनों के कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होने चाहिए। तो अपने को बात पता है कि जब हम हाइड्रोजन की बात करते हैं तो आपका किसी भी स्टेट, किसी भी हाइड्रोजन एटम की बात करें तो आपकी एनर्जी को हम ऐसे लिखते हैं minus thirteen point six divided by N square, ये आपकी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में एनर्जी लिखी जाती है। राइट, सो अगर हम ई वन की बात करें तो ये आ जाएगा minus three point six divide by one का स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी कि थर्टीन पॉइंट सिक्स माइनस में इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये आपके फर्स्ट लेवल की एनर्जी होगी। सेकंड की बात करेंगे minus thirteen point six divided by two का square, so this will be equal to, इसकी जो वैल्यू आती है वो आ जाएगी, आप इसको फोर से डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू आ जाती है आपकी minus three point four electron volt. और इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस आता है आपका E two minus E one, ये सारी बातें मैं उम्मीद कर रहा हूँ आपको पता है, आ, वो टेन पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट आप दोनों, इन दोनों की, आ, बीच की एनर्जी का डिफरेंस आएगा आपका। ठीक है, ऑलराइट, ये एनर्जी जब हम कर रहे हैं या टू में से वन माइनस किया तो प्लस ये आपकी एनर्जी का लेवल का डिफरेंस आ जाएगा। नाउ इस केस में जब हम आइंस्टीन की इक्वेशन यहाँ पे अप्लाई करेंगे, सो हम कहते हैं कि आपकी kinetic energy maximum will be equal to H F minus आपका फाई नॉट, ये आप एनर्जी को, काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम को ऐसे लिखते हैं। तो इस केस में हमें थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी उसकी वैल्यू बतानी है। अच्छा, इसको एक काम और करते हैं, यहाँ पे एच एफ नॉट और लिखते हैं, हमें इस एफ नॉट की वैल्यू बतानी है। नाउ इस केस में हमारा जो डिफरेंस आ गया वो तो ये आपका डिफरेंस आ गया टेन पॉइंट टू। नाउ यहाँ पे अपने को सवाल में ये दिया हुआ है कि आपकी जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है, अच्छा इसको काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम को आप ई वी एस भी लिख सकते हैं। यहाँ पे अपने को जो वैल्यू दे रखी है इसकी, सो ये अपनी वैल्यू हो जाएगी, ये हो जाएगा, इसको जो मल्टीप्लाई करेंगे ई यानी कि three point multiplied by three point कितना दिया हुआ है, फाइव सेवन। सो ये आपका इतने इलेक्ट्रॉन वोल्ट आपकी काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी। सो इस इक्वेशन में वैल्यू पुट कर दें तो ये आ जाएगा three point five seven in electron volt will be equal to ten point two minus H F naught, which implies आपकी एच एफ नॉट की वैल्यू हो गई, uh, इसको इधर ले आए इधर ले जाएँ, ten point two minus three point five seven, which implies आपकी एफ नॉट की वैल्यू हो जाएगी। जब हम इन दोनों को माइनस करेंगे तो इसकी वैल्यू आती है, uh, uh, इसको लिखते हैं टेन पॉइंट ज़ीरो, सो माइनस करेंगे ये आएगा थ्री, Six point six divided by H, ये आपकी एफ नॉट की वैल्यू हो जाएगी। नाउ एच की वैल्यू अपने को पता है, so this will be equal to six point six three. अच्छा, ये जो भी वैल्यू आई है ये एनर्जी की आपकी इलेक्ट्रॉन वोल्ट की वैल्यू है, इसको हमें एसआई यूनिट में अभी कन्वर्ट करना होगा। सो ये मल्टीप्लाई होएगा one point six into ten to power minus nineteen से डिवाइडेड बाय एच। अपना जो प्लैंक्स कांस्टेंट है उसको हम, एक मिनट, सिक्स पॉइंट सिक्स थ्री था ये, उसको हम लिखते हैं six point six three multiplied by ten to the power minus thirty four. Now six point six three data बुरा नहीं है, सिक्स पॉइंट सिक्स थ्री कैंसिल हो जाएगा, ये थर्टी फोर ऊपर चला जाएगा। सो विच एम्प्लाइज आपकी जो एफ नॉट है उसकी वैल्यू हो गई one point six multiplied by, so, uh, इसको जब हम ऊपर लेके जाएंगे टेन टू पावर थर्टी फोर हो जाएगा, थर्टी फोर में से नाइन्टी माइनस करें तो फिफ्टीन रह जाएगा। सो ये आपकी हर्ट्ज, uh, इतनी फाइनल वैल्यू हो जानी चाहिए। सो बेस्ड ऑन दिस, uh, हम कह सकते हैं कि आपका option number C one point six into ten to power fifteen hertz would be the right answer.